नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Study Shala 2.0 में। और कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर लिखिएगा कि आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है। दोस्तों आज के सेशन में हम लोग ये देखने वाले हैं कि जो आपका 30 नंबर का सामान्य ज्ञान का और CURRENT AFFAIRS का जो पार्ट है उसमें हम लोग देखेंगे कि कितना कितना किसका वेटेज है, मतलब सामान्य ज्ञान का कितना वेटेज है जिसे आप G.K बोलते हैं, और CURRENT AFFAIRS का कितना वेटेज है ये देखेंगे। पिछले दो सालों की तुलना करेंगे हम लोग, जो अड़सठ हजार पाँच सौ एग्जाम हुआ है और जो उनहत्तर हजार वाला एग्जाम हुआ है, मतलब 2018 और 19 का एग्जाम है, दोनों की तुलना हम लोग करेंगे। ठीक है, अब उसमें देखेंगे कि क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है और कितना कहां से पढ़ना है, पूरा विश्लेषण करेंगे हम लोग। सिलेबस का एक कंप्लीट विश्लेषण, और उम्मीद करता हूं कि ऐसा विश्लेषण आपको और कहीं भी नहीं मिलेगा। ठीक है, और दोस्तों समय थोड़ा सा हो सकता है ज्यादा लगे, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि अगर आप लोग ये वीडियो पूरी देखते हैं तो CURRENT AFFAIRS और G.K से संबंधित जितनी भी आपकी क्वेरीज हैं, जितनी भी आपकी समस्याएं हैं, सारी समस्याएं समाप्त हो जा हो जाएंगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, ये आपका 30 नंबर का सेशन है और देखते हैं इन 30 नंबर में कितना कितना किसका किसका पार्ट होता है। ठीक है, तो हम लोग किन किन बातों पर चर्चा करेंगे एक बार पहले उसको देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। और सबसे पहले तो मैं माफी चाहूंगा कि चैनल पर पिछले लगभग डेढ़ महीने से कोई क्लास नहीं आई थी और कोशिश की जाएगी कि अब आपको क्लासेस मिलनी शुरू हो जाएं, जितना भी समय मिलता है वो आपको दिया जाए। तो चलिए सबसे पहले आज का सेशन देखते हैं हम लोग की चर्चा का विषय क्या-क्या रहने वाला है। सबसे पहले है करंट और G.K में 30 प्रश्नों में जो है दोनों का कितना कितना भारांक है। उसके बाद हम देखेंगे कि इसका सिलेबस क्या है। ठीक है, सामान्य ज्ञान और समसामयिकी का सिलेबस क्या है और कितना कैसे कहां कहां से पढ़ना है, इसके बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि CURRENT AFFAIRS की जो क्लास बंद की जा चुकी है उसके बारे में हम लोग आगे क्या करने वाले हैं। ठीक है, तो आप लोगों की सहमति से इसके लिए एक डिसीजन लेना है, तो आज हम लोग उस, वो काम करेंगे और कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना अपना कमेंट देंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। एक बार फिर से हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि करंट और G.K का भारांक कितना कितना है। ठीक है, अगर हम बात करें 2018 में तो कुल 30 प्रश्नों में से 15 से 16 प्रश्न। अब यहां पर आप कहेंगे कि 15 से 16 प्रश्न क्यों लिखा गया, एग्जैक्ट क्यों नहीं लिखा गया जब हमारे पास जो है क्वेश्चन पेपर है तो। तो दोस्तों आप ये जानिए कि जो दिवस वाले क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, दिवस के क्वेश्चंस जो होते हैं उनको आप दोनों में रख सकते हैं, G.K में भी रख सकते हैं और CURRENT AFFAIRS में भी रख सकते हैं। ठीक है, तो इसीलिए मैंने 15-16 किया है। तो 2018 में अगर वेटेज देखा जाए तो लगभग 50-50% का था। कितना कितना था?
50-50% का वेटेज था, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें 2019 में, तो 2019 में जो वेटेज है वो थोड़ा सा बदला हुआ है, ठीक है। और ये आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि कुछ CURRENT AFFAIRS को लेकर के जो हमारे पेपर सेट करने वाले थे वो ज्यादा ही उत्सुक हो गए थे और 30 में 22 नंबर जो है वो CURRENT AFFAIRS का था, ठीक है, जिसमें मैंने दिवस जो दिया था वो भी मैंने कैलकुलेट किया है इसमें, ठीक है। और यहां पर 8 नंबर किसका था आपका, G.K वाला था। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि CURRENT AFFAIRS कितना महत्वपूर्ण है। वैसे तो एक एक नंबर बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है आपकी तैयारी में, ठीक है, क्योंकि एक नंबर से सिलेक्शन होता है, एक नंबर से सिलेक्शन रुक जाता है, तो हम क्यों लापरवाही बरतें। तो आज के सेशन में हम लोग एक एक जो इसका सिलेबस है, उसका एक एक टॉपिक है, सब पे देखेंगे और कैसे कैसे क्वेश्चंस आए हैं, कोशिश करेंगे कि पिछले दोनों सालों के क्वेश्चंस को हम देख सकें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सिलेबस आपका, एक बार मैं सिलेबस रिवाइज करा दूं, सिलेबस तो आप सभी के पास होगा ही, एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं कि क्या क्या है। देखिए समसामयिक महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, इसमें क्या क्या है, अंतरराष्ट्रीय, राष्ट्रीय और प्रदेश से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं, स्थान, व्यक्तित्व और रचनाएं। देखिए ये एक एक शब्द आपके लिए इंपॉर्टेंट है और यहीं से जो है क्वेश्चंस एकदम एग्जैक्ट आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। दो चार क्वेश्चन इधर उधर हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चंस यहीं से होंगे। उसके बाद है अंतरराष्ट्रीय तथा राष्ट्रीय पुरस्कार है, खेलकूद से संबंधित प्रश्न है, भारतीय संस्कृति एवं कला, ये पूरा पार्ट G.K का मैक्सिमम होता है, CURRENT AFFAIRS के एक दो बन सकते हैं यहां से। और ये मैंने लिखा है आदि, सिलेबस में आदि लगा देने का मतलब ये हो जाता है कि अब आप ये नहीं कह सकते कि ये तो सिलेबस में दिया ही नहीं है। तो आदि का मतलब है कि बहुत सारी चीजें और ऐड हो जाती हैं, तो धीरे धीरे एक एक चीजों को हम लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो चलिए विश्लेषण हम लोग अपना शुरू करते हैं और आप लोग कमेंट में, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा लास्ट में कि आपको ये चीज कैसी लगी, ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद हुई या नहीं हुई, ठीक है। देखिए सबसे पहला है समसामयिक महत्वपूर्ण घटनाएं, ठीक है, और इसमें दिया था कि अंतरराष्ट्रीय, राष्ट्रीय और प्रदेश, ठीक है, इन तीनों से संबंधित घटनाएं इसमें रहेंगी और उसमें भी स्थान, घटनाएं, व्यक्तित्व और रचनाएं, इन सब को लेकर के आपको बात करनी है, ठीक है। तो चलिए मैं यहां पर एक एक को उठा के बात करता हूं। जैसे स्थान और घटनाएं, यहां से किस तरीके के प्रश्न पूछे जा सकते हैं और कैसे प्रश्न बन चुके हैं। देखिए स्थान घटनाओं को मैंने एक साथ ले लिया है, इसमें क्या क्या आपको पढ़ना है, सम्मेलन और बैठक जो होते हैं, सम्मेलन बैठक में जो आपको पढ़ना है दोस्तों, उसमें भी आपको पर्यावरण से रिलेटेड जो चीजें हैं और कुछ और बैठकें होती हैं जो करंट की क्लास में आपको मिलती रहती हैं, वो आपको करना है। अभी मैं लास्ट में चर्चा करूंगा कि करंट की क्लास इस चैनल पर किस तरीके से चलने वाली है।
देखिए खेल आयोजन स्थल जो होते हैं, ये मैंने स्थान यहां पर दे रखा है इसीलिए यहां पर भी आया है। आगे आपको खेल कूद वाले में भी ये टॉपिक मिलेगा। समारोह स्थल मतलब कोई भी समारोह, ये भारत वाला जो है ज्यादातर पूछा जाता है, तो वो भी आप ध्यान में रखेंगे। अब देखिए ज्यादातर इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि कहां, जैसे किसी चीज का उद्घाटन किया गया, राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय दोनों आप देख सकते हैं। जैसे जो है अड़सठ हजार पांच सौ या उनहत्तर हजार में से किसी एक में पूछा गया था कि रामायण सर्किट उनहत्तर हजार में पूछा गया था, रामायण सर्किट का उद्घाटन कहां पर किया गया है, ठीक है, तो नरेंद्र मोदी जी ने उद्घाटन किया था, पूछा गया था कहां पर किया, तो ये अंतरराष्ट्रीय स्तर की। जैसे अभी अब की बार हम देखें बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर नरेंद्र मोदी जी ने नेपाल में किसी संग्रहालय का उद्घाटन किया है, ठीक है, तो ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। इसी तरीके के और भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं जो घटना और स्थान से संबंधित होंगे। तो जब भी आप क्लास अटेंड करिए इन सब चीजों पे थोड़ा सा फोकस करके चलिए। दूसरी चीज है व्यक्तित्व। अब देखिए व्यक्तित्व से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे और रचनाएं, ठीक है, तो एक एक ये थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है, इसका क्षेत्र थोड़ा सा बड़ा है, तो मैं इसको अलग लेकर के आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। चलिए अब देखिए व्यक्तित्व की बात आई तो व्यक्तित्व में कहां कहां से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले है व्यक्तित्व, मतलब व्यक्ति से संबंधित है। व्यक्ति से संबंधित में क्या क्या आ सकता है ये देखिए। सबसे पहले है नियुक्ति पूछी जा सकती है, निधन पूछा जा सकता है, और व्यक्तियों ने व्यक्तियों में अगर कोई पहली बार कार्य कर रहा हो वो पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। बाकी पुरस्कार वाला जो है वो पुरस्कार वाला मैं आगे आपसे चर्चा करने वाला हूं, ठीक है, कि अगर कोई पुरस्कार पाता है, अलग से कोई पुरस्कार पाता है, वो तो वहां पे पुरस्कार में काउंट किया जाएगा। अब देखिए यहां पर नियुक्तियों में आपको क्या क्या देखना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर कोई महिला नियुक्ति हो रही है, ठीक है, मतलब कोई फीमेल अपॉइंटमेंट है, तो उसको आप फोकस करके चलेंगे, ठीक है। उसके बाद अब देखिए क्या है, अगर नियुक्ति की बात करें तो राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय स्तर पर दोनों तरीके से हमको नियुक्तियों को टारगेट करके चलना है। अब देखिए क्या क्या है इसमें। अगर आपको ये छोटा दिख रहा हो तो मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं, ठीक है, जूम करके हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद थोड़ा थोड़ा इधर उधर करके देख लेंगे। चलिए अब अगर हम लोग बात करें कि राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर आपको कैसे कैसे नियुक्तियां देखनी है, मैंने बताया कि महिला नियुक्ति हो रही है तो वो आप अलग से जरूर देखिएगा, ठीक। उसके बाद सुरक्षा संस्थाएं जो है, जो प्रमुख सुरक्षा संस्थाएं हैं, जैसे मैं आपको कुछ नाम गिनाऊं, देखिए जैसे है अभी हाल ही में बदला है, जैसे आईबी के निदेशक बदले हैं, ठीक है, इंटेलिजेंस ब्यूरो जिसे आप कहते हैं उसके निदेशक बदले हैं, उसके बाद रा के निदेशक, एनआईए के निदेशक, ये सब बदले हैं, थल सेना अध्यक्ष हैं, वायु सेना, जल सेना, ये सारे आपको याद होने चाहिए।
ये दूसरी चीज है शिक्षण संस्थान। शिक्षण संस्थान में जैसे एनसीईआरटी है, बहुत से यूनिवर्सिटीज हैं जिनके आपको प्रमुख बताए गए थे, ठीक है, कुलपति बताए गए थे। तो जैसे जेएनयू की कुलपति बदली गई थी, ठीक है, शांति से धुलीपुड़ी पंडित बनी है, पहली बार कोई महिला बनी है। इसी तरीके से जम्मू कश्मीर में नीलोफर जो बनी है, नीलोफर खान बनी है वहां की कुलपति। तो ये आपको अलग से याद कर लेना है, ठीक है। और भी जैसे सीबीएसई है, संगीत नाटक अकादमी है, इन सबके अध्यक्ष आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो ये यहां से आएगा। उसके बाद है प्रेस व मीडिया की बात हम कर लेते हैं। जैसे फिल्म प्रमाणन बोर्ड है, और मैं आपको बताऊं प्रसार भारती बोर्ड है, ठीक, ठीक है, हाँ, भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान और एक प्रमाणन बोर्ड है। इससे क्वेश्चन पूछा जा चुका है उनहत्तर हजार में, अड़सठ हजार पांच सौ में या उनहत्तर हजार में एक जगह क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये भी आप याद रखेंगे। वैज्ञानिक संस्थानों के प्रमुख को भी याद करिएगा, जैसे क्या क्या है आपका, देखिए डीआरडीओ है, इसरो है, बीएआरसी बार्क जिसे आप कहते हैं ये है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो है, ठीक है, तो यहां से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। बाकी खेल संस्थान जो है, इसमें यदि कोई नई नियुक्ति होती है तो ही पूछे जाते हैं। ये सारा जो मैंने आपको बताया है इसमें न्यू अपॉइंटमेंट जो होती है वही आपसे पूछी जाती है, ठीक है। अभी जैसे नीति आयोग के प्रमुख बनाए गए, ठीक है, ये जब बदले जाते हैं तो वो आपसे, जैसे कुछ आयोग हैं, संस्थाएं हैं, जैसे महिला आयोग है, अल्पसंख्यक आयोग है, पिछड़ा वर्ग है, इन सबके जब अध्यक्ष बदलते हैं तो वो आपको याद कर लेने हैं, ठीक है, ये सारी चीजें। और ब्रांड एम्बेसडर तो अभी फिलहाल दोनों पेपर में नहीं पूछा गया है, हो सकता है आगे संभावना बने तो आप जो इंडिया स्तर का है, भारत स्तर की जो कंपनियां हैं जो बदलती हैं, अपने ब्रांड एम्बेसडर बनाते हैं, तो उनको आप याद करने की कोशिश बिल्कुल करिएगा। उसके बाद अगर अंतरराष्ट्रीय स्तर पर बात करें दोस्तों, तो देखिए देशों के प्रमुख यहां पर है। देशों के प्रमुख में आपको क्या क्या याद करना है। यदि कोई महिला विशेष नियुक्ति हुई है, जैसे अभी हमने पढ़ा था कि हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है, तो कैटलिन नोवाक बनी है, तो ये आपको याद कर लेना है, ठीक है। जैसे दक्षिण कोरिया की विदेश सचिव कौन बनी है, ये भी आपको याद कर लेना है। जो महिलाएं नियुक्त हुई हैं उनको आपको जरूर याद कर लेना विश्व स्तर पर। उसके बाद दोस्तों देखिए क्या है अंतरराष्ट्रीय, और देखिए पड़ोसी, जो आपके पड़ोसी देश हैं, जैसे हमारे जो है इंडिया का बेटा एक आप कह सकते हैं पाकिस्तान, और अड़ोसी पड़ोसी देश जैसे श्रीलंका में जो है पिछले कुछ ही दिनों में तमाम सारी घटनाएं हुई हैं आर्थिक मंदी को लेकर के, ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको एकदम अच्छे से याद होनी चाहिए। दूसरी चीज है अंतरराष्ट्रीय संगठनों के प्रमुख, यहां से क्वेश्चन पूछा गया, पूछा जा चुका है। यूएनओ के प्रमुख पूछा गया था अड़सठ हजार पांच सौ की परीक्षा में, ठीक है। और नियुक्ति से संबंधित उनहत्तर हजार में केवल एक प्रश्न पूछा गया था, जिसमें क्या था, चुनाव आयोग। क्या था दोस्तों, चुनाव आयोग। देखिए यहाँ राष्ट्रीय नियुक्ति में चुनाव आयोग नहीं लिखा गया है, फिलहाल आप उसको याद रखेंगे कि मैंने बताया कुछ संस्थाएं हैं तो उन संस्थाओं को आपको याद कर लेना है। अभी कैग है, सी सीजीए है, ये सब आपको याद होने चाहिए। तो ये मैं अलग से नहीं कहने वाला हूं कि अब आप मुख्य न्यायाधीश का नाम याद करिए या ये, ये सब तो आपको रटा होना चाहिए, ठीक है।
अंतरराष्ट्रीय संगठन जैसे नाटो है, यूएनओ है, आईएमएफ है, यूनिसेफ है, डब्ल्यूटीओ, WHO, EU, इसमें यदि कोई भी नई नियुक्ति होती है तो वो आपको तुरंत पता चलनी चाहिए और वो आपको रट जाना चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ इन संगठनों का मुख्यालय भी आप याद कर लेंगे। ये जितनी भी मैं चीजें बता रहा हूं इसको आप नोट कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको एक तरीके से आपका व्यू क्लियर हो जाएगा कि आपको कितना और कहां से पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए ये एक पार्ट जो हम लोगों ने कवर किया। आगे देखिए निधन में क्या है। निधन में जो बहुत चर्चित व्यक्ति होते हैं, जैसे अभी हमारे जो सीडीएस हैं, पहले सीडीएस उनका निधन हो चुका है, ठीक है, एक हेलीकॉप्टर क्रैश में, वो आपको याद होना चाहिए। लता मंगेशकर जी का निधन हुआ, उनके नाम पर एक पुरस्कार दिया गया है, तो वो पुरस्कार आपको याद हो जाना चाहिए कि नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है, लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड इस तरीके से है, वो सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है भारत व विश्व में प्रथम। देखिए ये दो तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। हम लोग क्या क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग CURRENT AFFAIRS और G.K. दोनों को यहाँ पर दोनों का सिलेबस और कहां से पढ़ना है दोनों देखना है, ठीक है। तो देखिए जो करंट से जुड़ा यहां से प्रश्न पूछा जाता है उसमें यह होगा ना कि कोई महिला है यदि पहली बार कोई काम कर रही है, ठीक है, मतलब प्रथम होती है, तो वो आपको याद कर लेना है। किसी हाँ, ये स्थान वाली बात यहां पर नहीं करेंगे हम लोग, महिला या पुरुष कहीं भी अगर पहली बार कोई काम करती है भारत में या विश्व में प्रथम जिसे हम कह सकते हैं, तो वो आप यहीं पर याद कर लेंगे, ठीक है। जैसे अभी जो है लेखपाल वाले परीक्षा में एक प्रश्न पूछा गया था कि एवरेस्ट बेस कैंप ईबीसी, ठीक है, पर पहुंचने वाली सबसे कम उम्र की महिला, ठीक है, तो सबसे कम उम्र की महिला या आप उसे बालिका कह सकते हैं दोस्तों। तो ये क्वेश्चन यहां पर देखिए प्रथम हुआ। एवरेस्ट के बारे में मैंने भी बताया था अपनी क्लास में, चार पांच जो है नाम मैं एक जगह करके बता रहा था, वो आप जरूर याद रखेंगे, ठीक है। या कोई महिला पहली बार, जैसे मैंने बताया जेएनयू की प्रमुख बनी है, तो वो आपको याद कर लेना है क्योंकि वो पहली बार हुई है कोई महिला वहां पर, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके के प्रश्न आपको याद करना है। G.K में देखिए दोस्तों, G.K में भारत और विश्व में प्रथम, जब आप लूसेंट खोलकर देखेंगे, जो आपके पास सामान्य ज्ञान का लूसेंट होगा, उसमें दोस्तों ढेर सारी चीजें दी गई हैं। महिला, पुरुष प्रथम दिया गया, उसी में ऊंचा, छोटा, बड़ा ये सब दिया गया है, तो वो भी आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि SUPER TET और अन्य एक दिवसीय परीक्षाओं में दोस्तों ये सारे प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो G.K के लिए आप वहां से भारत में और विश्व में प्रथम जरूर पढ़िएगा, ठीक। चलिए, क्योंकि वहां से प्रश्न पूछा भी गया है तो आप कंफ्यूजन में ना पड़े, इसलिए जरूर पढ़िए उसको। देखिए अब आगे हम बात करते हैं रचनाओं, ठीक है। रचनाओं से प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, देखिए मैं पहले आपको बता दे रहा हूं कि उनहत्तर हजार में तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, रचनाओं से, और अड़सठ हजार पांच सौ में एक प्रश्न रचना से पूछा गया था। ये वो रचनाएं हैं जो CURRENT AFFAIRS से जुड़ी थी, और दोस्तों जो और भी जो पुरानी किताबें हैं बहुत पहले लिखी जा चुकी हैं, उनसे भी प्रश्न पूछा गया था। यहां पर आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे उनहत्तर हजार में, इसमें मिलेंगे दोस्तों उनहत्तर हजार में, और यहां पर भी आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, माफ कीजिएगा, और यहां पर अड़सठ हजार पांच सौ में एक क्वेश्चन यहां पर मिलेगा पुरानी किताबों से, ठीक है। बाकी यहां पर जो है देखिए नई में मैंने बताया कि अड़सठ हजार पांच सौ में एक क्वेश्चन आया था, ठीक। अब देखिए कैसे कैसे आपको पढ़ना है। जैसे अगर मैं बात करूं CURRENT AFFAIRS के जो किताबें हैं, करंट की किताबें हैं, तो इसमें जो भारतीय रचनाकार लिखते हैं, मैंने एक वीडियो बनाई थी ट्रिक के माध्यम से किस तरीके से किताब और उसके रचनाकारों को याद करना है, ठीक है। एक बार आप जाकर उसे उसे जरूर देखिए। नई किताबें जैसे जैसे आती जाएंगी मैं उस पर अलग अलग से वीडियो अब बनाता जाऊंगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको इंतजार करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगला है देखिए अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त रचनाएं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं ये समझिए। उनहत्तर हजार में एक रचना पूछी गई थी कि मिल्क मैन किसने लिखी है। वो रचना क्यों पूछी गई थी ये आप समझिए। रचना इसलिए पूछी गई थी दोस्तों क्योंकि उसने मान बुकर पुरस्कार जीता था, अंतरराष्ट्रीय मान बुकर पुरस्कार जीता था उस रचना ने, इसलिए वो रचना आपसे पूछ ली गई थी। अब देखिए कैसे कैसे, जैसे बुकर पुरस्कार विजेता रचनाएं हैं वो आपसे पूछी जा सकती हैं रचनाओं में, ठीक है। दूसरी चीज क्या आती है दोस्तों कि नोबेल, जैसे अगर नोबेल पुरस्कार है, नोबेल में कौन सा साहित्य, ठीक है, तो साहित्य का नोबेल पुरस्कार जैसे अब की बार पैराडाइज अब्दुल रज्जाक गुरना, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है दोस्तों कि ये किसे दिया गया है, मतलब जो है ये किताब किसने लिखी है। ऐसे ही हिंदी साहित्य की जितनी भी किताबें आपको मिलती हैं नई नई, जिसपे कोई पुरस्कार जैसे ज्ञानपीठ तो मान लीजिए रचना पे नहीं दिया जाता है, साहित्य अकादमी हो गया, या इस तरीके से जो भी किताबें आपको मिले आप उसको जरूर याद करें, ठीक है, वो आपको नहीं भूलना चाहिए। अभी देखिए, हाँ ठीक है, ये जो पुरस्कार प्राप्त रचनाएं हैं वो आपसे जरूर पूछी जा सकती हैं। अभी जैसे टॉम ऑफ सैंड पूछा आ, मिला है, ठीक है, इन्हें एक पुरस्कार दिया गया है तो ये आपसे जरूर पूछा जा सकता है, इसे तो आप एकदम रट ही जाइएगा, ठीक है। तो आपको ये समझ में आया होगा कि रचनाएं, अब जो है ये पुरानी रचनाएं जो G.K से जोड़कर आपसे पूछी जाएंगी उसमें देखिए क्या क्या है। जैसे मुख्य मुख्य किताबें कहां से पढ़ना है ये भी मैं बता दे रहा हूं। ये आप ल्यूसेंट में जाएंगे पीछे, ठीक है, ल्यूसेंट में पीछे जाएंगे तो वहां पर आपको एक पूरा सेशन दिया है कि जो है मैं आपको पढ़ के बता दे रहा हूं। हाँ, प्रमुख लेखक एवं उनकी पुस्तकें, उसको आप जाकर के जरूर पढ़िएगा दोस्तों। क्यों पढ़ना है, देखिए बुद्ध चरित के लेखक कौन है ये आपको उनहत्तर हजार में पूछा गया था, और अकबरनामा भी पूछा गया है उनहत्तर हजार में, ठीक है, ये अड़सठ हजार पांच सौ में शायद पूछा गया अकबरनामा, ठीक है, और उनहत्तर हजार में दो किताबें इस तरीके से पूछी गई हैं। तो आप ये तो जरूर मेरे दोस्तों याद कर लीजिएगा एकदम से। जैसे मृच्छकटिकम, पंचतंत्र, अर्थशास्त्र, अष्टाध्यायी, ये सारी किताबें तो रटी ही होंगी आपको। बहुत से नाम इसमें ऐसे जैसे राजतरंगिणी है, मिताक्षरा है, ये सब याद होना चाहिए आपको, ठीक है। किताबुल हिंद है, जो इतिहास से जोड़कर किताबें हैं वो आपसे पूछी जा सकती हैं। कुछ अंतरराष्ट्रीय जो राइटर है उनकी किताबें आप देख लीजिएगा, जस्ट उसी के बाद दिया गया है, ठीक है। और यहाँ के भी कुछ लेखक हैं जिनकी किताबें हैं, तो उनको आप एक दो बार जब चार बार पढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है याद हो जाएगी। मैं कोशिश करूंगा इस बारे में एक वीडियो जरूर डालूंगा, ठीक है। तो ये रहा आपका रचनाओं का सेशन। नेक्स्ट है दोस्तों पुरस्कार।
सेशन थोड़ा सा लंबा हो रहा है, लेकिन आ, उम्मीद करता हूं कि ये देखने के बाद आप लोगों को यहां पर संशय कोई नहीं रह जाएगा। पुरस्कारों की बात करें तो पुरस्कार को तीन श्रेणी मैंने बनाया है, एक है अंतरराष्ट्रीय, एक है राष्ट्रीय और एक है राज्य पुरस्कार। ठीक है, तो मैं जितना बता रहा हूं दोस्तों, यहां से तो क्वेश्चन आने ही आने हैं। अगर आप इतना पढ़ते हैं तो आप मान के चलिए कि तीस में पच्चीस तो आप कर ही ले जाएंगे बहुत आराम से। ठीक, अब देखिए अंतरराष्ट्रीय में क्या क्या पूछा जाएगा। जैसे नोबेल की बात कर लें, अंतरराष्ट्रीय पुरस्कारों में नोबेल की बात कर लें हम, तो नोबेल में देखिए वर्तमान में किसे किसे दिया गया है यह आपसे पूछा जाएगा, कितने क्षेत्रों में दिया गया है। आपको क्या करना है, लूसेंट में दिया है पूरा नोबेल का इतिहास, आप एक बार जाएं नोबेल का इतिहास पूरा पढ़ लें, कब से दिया जा रहा है, पहला किसको दिया गया है, प्रथम भारतीय कौन है जिन्होंने प्राप्त किया है। ठीक है, ये प्रश्न क्यों मैंने बताया कि ये पूछा जा चुका है गीतांजलि पर। ठीक है, ये आ, पूछा गया है कि पहले भारतीय नोबेल पुरस्कार प्राप्त करता, और इससे पहले गीतांजलि के बारे में पूछा गया था कि किसने लिखा है। ठीक है, ये आप जरूर याद रखेंगे। और नोबेल पुरस्कार से संबंधित जो भी विशेष बिंदु होंगे, जैसे आ, कभी ऐसा होता है कि कोई नोबेल का पुरस्कार नहीं दिया जाता है तो वो पूछ लेगा आपसे कि कौन सा नहीं दिया गया है किस वर्ष में, या आपसे ये पूछा जाएगा कि अभी हाल ही में जो शायद शांति का नोबेल पुरस्कार था, ठीक है, वो वापस करने वाली बात हो रही थी। दिमित्री मुराटोव जो थे, उन्होंने, वो रूस के थे और वो यूक्रेन से जो युद्ध चल रहा था ना, उसके लिए वो उसको वापस करने के लिए तैयार हो गए थे कि ये जो है पुरस्कार है हम वापस करना चाह रहे हैं। ठीक है, तो ये आप जरूर याद करेंगे जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसमें। उसके बाद दोस्तों फिल्म पुरस्कार इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। फिल्म पुरस्कारों से अंतरराष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर पिछली बार उनहत्तर हजार में लगभग छह से सात सवाल पूछे जा चुके हैं ये फिल्म पुरस्कार और ये मिला करके। फिल्म पुरस्कार राष्ट्रीय से दो क्वेश्चन और यहां से दो क्वेश्चन, ठीक है, ये दो दो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, आप इसको जरूर याद करेंगे। अब इसमें क्या क्या याद करना है, तो अभिनेता, अभिनेत्री और डायरेक्टर याद कर पाए तो, नहीं तो फिल्म का नाम, ठीक है, ये जरूर याद करना है आपको। और उसमें भी ऑस्कर है, गोल्डन ग्लोब है और बाफ्टा अवार्ड है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा तो बहुत होता है तो ग्रैमी अवार्ड के बारे में पूछा जाता है, जो कि एक संगीत पुरस्कार है, ठीक है, ग्रैमी अवार्ड के बारे में पूछ लिया जाएगा, नहीं तो ये अगर आप तीन याद कर लेते हैं तो आपका काम अच्छे से चल जाएगा, जिसमें ऑस्कर ही पूछा गया है अभी तक, ठीक है, तो ये आप जरूर याद रखेंगे। उसके बाद पुरस्कार आते हैं, पत्रकारिता है, साहित्य, गणित, आर्किटेक्चर, पर्यावरण से रिलेटेड जो भी पुरस्कार है वो आप जरूर देखिएगा। जैसे रेमन मैग्सेसे पुरस्कार अभी हाल ही में पूछा गया था, उनहत्तर हजार में पूछा गया था कि किन भारतीयों को मिला है। अगर ऐसे प्रश्न आपको मिले तो तुरंत याद करिए। बुकर पुरस्कार देखिए अभी हाल ही में दिया गया है। एबेल पुरस्कार आप देख रहे हैं, आर्किटेक्चर का पुरस्कार आप देख रहे हैं, जैसे प्रित्जकर पुरस्कार है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप जब भी पढ़े तो इसको दिमाग में एकदम सेट करते जाए। जैसे विश्व खाद्य पुरस्कार है, जल पुरस्कार है, ब्रुक्सर्ट को जो दिया गया है विश्व जल पुरस्कार जिसे हम कह सकते हैं, ठीक है, वाटर लॉरिएट प्राइज जिसे बोलते हैं, ये सारी चीजें आपको अलग से याद करके रखनी है। राष्ट्रीय पुरस्कारों में बात करें तो भारत रत्न के बारे में दिया गया है, पहला किसे मिला है, कैसे कैसे, ये आप याद करेंगे।
पद्म पुरस्कार जैसे पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, तो पद्म विभूषण आपको याद होने चाहिए कितने लोगों को किसे किसे दिया गया है। बाकी आपको बस इतना पता हो जाए कि जो है दोस्तों कितने लोगों को कौन कौन सा पुरस्कार दिया गया है, ये आपको पता रहना चाहिए। अगला है खेल पुरस्कार, तो खेल पुरस्कार में जैसे मेजर ध्यानचंद है, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य ध्यानचंद पुरस्कार, ये इसलिए आपको याद कर लेना है दोस्तों क्योंकि यहां पर आपको केवल ये पूछा जा सकता है कितने लोगों को दिया गया, या यहां पर जो पुरस्कार प्राप्त करता खिलाड़ी होते हैं उनका खेलों से संबंध पूछ लिया जाता है कि वो किस खेल से संबंधित है। एक प्रश्न अभी हाल ही में पूछा गया था उनहत्तर हजार में, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। अगला है साहित्यिक पुरस्कार में ज्ञानपीठ, सरस्वती पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, व्यास पुरस्कार, ये आपको जरूर याद होने चाहिए, ठीक है। और फिल्म पुरस्कारों में दोस्तों ये चार इंपॉर्टेंट हैं राष्ट्रीय स्तर के जो भारत के हैं, ये तो आपको अच्छे से याद ही होने चाहिए। डन है। अब देखिए राज्य स्तर पर कुछ खास पुरस्कार नहीं है, तो भारत भारती यहां पर है, और भारत भारती दोस्तों ये उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है और ये उनहत्तर हजार की परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आपको आइडिया लग रहा होगा कि क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है, ठीक। चलिए अब देखिए कुछ अन्य जो बात कर लेते हैं पुरस्कारों की, जैसे मिस वर्ल्ड है, मिस यूनिवर्स है, मिस इंडिया है, इस तरीके के और भी जो मिलते हैं पुरस्कार वो आप देखेंगे। कुछ और जो राष्ट्रीय पुरस्कार जैसे इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार, ये अड़सठ हजार, अड़सठ हजार पांच सौ की परीक्षा में पूछा गया था। जल पुरस्कार में जो जैसे कौन सा राज्य भारत में पहले, पहले स्थान पर रहा है, जैसे उत्तर प्रदेश रहा है। विश्व में व्यक्ति कोई पाता है अलग से पुरस्कार तो वो देख लेते हैं। रामानुजन पुरस्कार, रामनाथ गोयनका, असम वैभव, नेताजी अवार्ड, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड हर्षाली मल्होत्रा को जो दिया गया है। इस तरीके के और भी कुछ अवार्ड्स होंगे जो आपको याद करने होंगे। मैं कोशिश करूंगा कि इस चैनल पर ये सारी क्लासेस, ऐसी वीडियोज आपको अलग से मिलती रहेंगी, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों खेलकूद। खेलकूद की अगर हम बात करें, समय थोड़ा सा लंबा हो रहा है तो थोड़ा जल्दी चलते हैं हम लोग। खेलकूद से सबसे पहले आप संबंधित दिवस याद कर लेंगे, ठीक है। जैसे राष्ट्रीय खेल दिवस जो होता है मेजर ध्यानचंद जी के जन्मदिन पर मनाया जाता है। भाला फेंक दिवस सात अगस्त को मनाया जाता है, नीरज चोपड़ा ने उसी दिन गोल्ड जीता था। सीडब्ल्यूजी कॉमनवेल्थ गेम्स दिवस जो मनाया जाता है, ओलंपिक दिवस, ये सब आपको अलग से याद कर लेना है, ठीक है। अब बात करते हैं कि अंतरराष्ट्रीय खेल में क्या-क्या आपको पढ़ना है। तो खेल आयोजन स्थल, जैसे ओलंपिक का आयोजन कहां पर, कॉमनवेल्थ का आयोजन, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रमंडल खेल, फीफा का आयोजन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हॉकी, अभी फिडे, फिडे शतरंज ओलंपियाड का आयोजन हुआ, ये आपको याद कर लेना है दोस्तों, ये तो इंपॉर्टेंट ही इंपॉर्टेंट है, इसको तो आपको याद ही होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके की प्रतियोगिताएं जो आपको याद करना है कि कहाँ होती है, मतलब खेल आयोजन स्थल आपको याद करना है।
अब खेल विजेता इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको याद करना है। जैसे ये जो चारों ग्रैंड स्लैम होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन, यहां से प्रश्न पूछा गया था उनहत्तर हजार में, ठीक है, तो ये आपको याद करना है। उबेर थॉमस कप, यहां से एक प्रश्न अब की बार बनना है, ठीक है, ये सबसे पहले किस खेल से संबंधित होते हैं, और दूसरी चीज ये कि विजेता, क्योंकि भारत ने पहली बार थॉमस कप जीता है, तो ये प्रश्न बनता है अब की बार कि पूछा जाएगा। उसके बाद क्रिकेट में जैसे आईपीएल, ये तो अंतरराष्ट्रीय में मैंने लिख दिया है। वर्ल्ड कप आप देख सकते हैं कि कौन विजेता बना है, तो विजेताओं के नाम, खेल विजेताओं के नाम आप देख लेंगे। कुछ और खेल होते हैं जिनका नाम आपको पता होना चाहिए और उनके विजेता पता होने चाहिए, जो आप रेगुलर क्लास में देखते होंगे। खेल से संबंधित कप और ट्रॉफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्यों इंपॉर्टेंट है ये आप समझिए। एक क्वेश्चन अड़सठ हजार पांच सौ में पूछा गया था कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है, ठीक है, तो ये सारी चीजें खेल और ट्रॉफी। देखिए ये आप जाएंगे लूसेंट में सबसे लास्ट में ये आपको मिल जाएगा। अब जैसे इसमें आगा खा, आगा खा कप है, ये पूछा जा सकता है, डूरंड कप है, रोवर्स कप है, संतोष ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी और नारंग कप और राइडर कप, इतने इंपॉर्टेंट है, तो ये आप याद कर लेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए दोस्तों कि राष्ट्रीय में कौन कौन से आते हैं, तो देश में आयोजित होने वाले जो खेल है, स्थान है और शुभंकर, ये आप याद रखेंगे, शुभंकर भी पूछ लेता है। अब इसमें भी इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो खेलो इंडिया गेम्स में यूथ और यूनिवर्सिटी, खेलो इंडिया यूथ गेम्स और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स दोस्तों, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद होने चाहिए। खेल विजेताओं के नाम, खिलाड़ी व उस उनसे संबंधित खेल, खिलाड़ी और संबंधित खेल, ये आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं इसको थोड़ा सा इधर कर देता हूं। हाँ देखिए अब आपको दिखा होगा खिलाड़ी और संबंधित जो है खेल, ठीक है, तो ये भी आपको याद होनी चाहिए। अभी पूछा था सौरभ चौधरी किस खेल से संबंधित हैं, ये क्वेश्चंस कहां से बनते हैं, या तो इन्होंने हाल ही में कोई मेडल जीता हो, ठीक है, जैसे सीडब्ल्यूजी में कोई मेडल जीत लिया हो, कॉमनवेल्थ गेम्स में, ओलंपिक में मेडल जीत के कोई आया हो, या दोस्तों कोई पुरस्कार मिला हो, जैसे मैंने बताया था अर्जुन है, मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार है, ये सब पुरस्कार मिला हो, या पद्म पुरस्कार विजेता हो, तो वो खिलाड़ी और संबंध पूछा जा सकता है आपसे। तो ये चीजें आप पढ़ते समय याद रखेंगे कि खेल और उनसे संबंध जरूर याद रखेंगे, ठीक है, डन है। चलिए उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। नेक्स्ट है दोस्तों भारतीय संस्कृति एवं कला, इंपॉर्टेंट, यहां से G.K के क्वेश्चंस ज्यादा बनते हैं। अब देखिए क्या क्या आपको पढ़ना है। अगर करंट की बात करें तो करंट में क्या क्या आपको पढ़ना है। पर्व उत्सव जो बराबर मनाए जाते रहते हैं उसके बारे में चर्चा होती रहती है, तो वो आपका करंट में भी आ जाएगा। और जो है यहां पर जो आप देखते हैं यहां पर भी पर्व उत्सव होना, हाँ देखिए पर्व उत्सव यहां पर भी है, इसमें भी आ जाएगा, दोनों में आपका काम करेगा, ठीक है। उसके बाद धरोहर, देखिए यूनेस्को धरोहर में कोई शामिल किया गया हो, अड़सठ हजार पांच सौ परीक्षा उनहत्तर हजार दोनों में पूछा गया है यहां से प्रश्न, ठीक है।
रामसर साइट्स जो होती है ये बढ़ाई गई हैं, तो इनको आप देख लेंगे। अमूर्त धरोहर में किसे शामिल किया गया है वो सब आप देख लेंगे, और कुछ अन्य चीजें अगर यहाँ से मिलती है तो वो आप देखते रहेंगे, ठीक है। दिवस आप देखेंगे, इससे संबंधित दिवस कौन कौन से, जैसे विश्व विरासत दिवस है, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस है, इस तरीके के जो दिवस हैं वो भी आप याद कर डालेंगे दोस्तों। और नए धरोहर कहीं पर अगर उसका उद्घाटन, जैसे कोई मूर्ति बन रही है, आपने देखा था दोस्तों स्टैचू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई पूछा था उनहत्तर हजार में, ठीक है। और हाल ही में तीन चार पांच प्रतिमाएं बनी है जिनको आपको बताया जा चुका है, वो आप जरूर याद रखेंगे। और कोई संग्रहालय या इस तरीके का कहीं की भी कुछ उद्घाटन होता है तो आप उसे जरूर रट लेंगे एकदम अच्छे से, ठीक है। और G.K की बात करें तो दोस्तों नृत्य से क्वेश्चन बराबर पूछा गया है, नृत्य से यूपी से भी क्वेश्चन पूछा गया है और राष्ट्रीय स्तर का भी, जैसे कथकली पूछा गया था उनहत्तर हजार में, ठीक है, कि कथकली जो है कहाँ का नृत्य है, ठीक। इससे पहले जो है अड़सठ हजार पांच सौ में देखिए नृत्य से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था, याद नहीं आ रहा है, लेकिन आप उसको एक बार देख सकते हैं, वहां भी एक क्वेश्चन पूछा गया, मतलब नृत्य से एक क्वेश्चन फिक्स है। उत्तर प्रदेश से संबंधित भी क्वेश्चन पूछा गया है और यूपी स्पेशल आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा, तो वो आप पढ़ते रहेंगे तो वहां क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। प्राचीन मंदिर, इमारतें और उसके निर्माता, जैसे क्वेश्चन पूछा था नालंदा विश्वविद्यालय किसने बनवाया था, ठीक है, कुछ मंदिर से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे, तो ये आप जब लूसेंट पीछे खोलेंगे वहां भी मिल सकता है। अदरवाइज मैं तरीका बता रहा हूं कैसे आप पढ़ेंगे इसको। ये आप किताब लूसेंट उठा लीजिएगा, लूसेंट में इतिहास में चले जाइएगा, ठीक है, जो आ, जो है एंशियंट हिस्ट्री है, प्राचीन भारत का इतिहास है, वहां पर जो राजवंश शुरू होते हैं वहां से जब आप देखेंगे, एक एक आप खोजते चले जाइएगा तो तमाम ऐसे राजा हैं दक्षिण भारत के जिन्होंने बहुत से मंदिर बनवाए हैं, बहुत से विश्वविद्यालय का निर्माण कराया था, तो उसको आप अलग से नोट करते जाएंगे कि कहां पर किसने, ये आप जरूर नोट करेंगे, ठीक है। और लूसेंट के पीछे जो है भारत की धरोहर जो नाम से दिया गया है, यूनेस्को में शामिल धरोहर, उनको आप देख लेंगे कि कौन कहां पर स्थित है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में जब भी आप पढ़िए पवित्र स्थल, जैसे एक पूछा गया था कि नैमिषारण्य पवित्र स्थल कहां पर है, अड़सठ हजार पांच सौ की परीक्षा में पूछा जा चुका है, अनुसंधान केंद्र कुछ पूछे जा चुके हैं, तो ये सब आप अच्छे से याद करते रहेंगे, ठीक है। पर्व के बारे में चर्चा हो ही गई है, पर्व से भी प्रश्न पूछा जाता है, ये आप याद कर लेंगे। वादक, वाद्य यंत्र, नृत्य और उससे संबंधित जो व्यक्तित्व है वो आप याद करेंगे। लूसेंट में आपके पीछे सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है, तो वहां पर विविध में जाके आप पढ़ लेंगे। इंपॉर्टेंट है, आलस मत करिएगा अगर अध्यापक बनना है दोस्तों, ठीक है। अध्यापक नहीं बनना है तो समय बिताते रहिए, बनना है तो इंपॉर्टेंट ये है कि आपको कहीं से भी कोई भी कसर नहीं छोड़नी है। नेक्स्ट है कि अब जो आदि वाला लगा था उसमें देखिए दिवस और थीम, ठीक है, जैसे पर्यावरण दिवस की थीम पूछा है और उससे पहले पर्यावरण दिवस भी पूछा है, तो ये आपको याद ही कर लेना है। तो दिवस से देखिए पूछा गया था आपका दस दिसंबर को जो मनाया जाता है वो पूछा गया था। अब आप जाकर देखिएगा कि कौन सा दिवस मनाया जाता है, ठीक है, मानवाधिकार दिवस, वो आप याद देखिए। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक एक महीने का आप रट डालिए एकदम से कि कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। पर्यावरण से संबंधित है, हिंदी दिवस से संबंधित जो हिंदी राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय जिसमें जिसमें भी आता है वो आप अलग से जरूर पढ़ेंगे, ठीक है। पर्यावरण से संबंधित जितने भी दिवस हैं, जैसे जल दिवस, पृथ्वी दिवस, ये सारी चीजें, वन दिवस है, वानिकी दिवस है, विश्व वन्य जीव दिवस है, ये सब आपको याद कर लेना है, ठीक है। एक भी क्वेश्चन कहीं से गलत नहीं होना चाहिए। सूचकांक से दोस्तों हमेशा क्वेश्चन पूछा गया है, उनहत्तर हजार में दो प्रश्न आया था सूचकांक से। कितने प्रश्न? दो प्रश्न। और क्या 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 आपको देखिए, भूख सूचकांक है, नवाचार है, शांति सूचकांक, प्रेस स्वतंत्रता, खुशहाली, जलवायु प्रदर्शन, परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, जिसमें ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आपको एकदम बेहतर तरीके से याद होनी चाहिए। कहीं एक पेज पे लिख करके चिपका लीजिए और उसको बराबर देखते रहिए, बराबर देखते रहिए, ताकि परीक्षा में ऐसे दिमाग में सेट होना चाहिए। पिछले वर्ष का, अब की वर्ष का, दोनों करिए, सुधार हुआ कि नहीं हुआ आपको पता चल जाएगा कि क्या स्थिति चल रही है। उसके बाद देखिए महिला से संबंधित मैंने बताया कि जो भी विशेष आता है उसको आप करते रहिए। उपनाम देखिए पूछा गया है, उपनाम भारत का सिराज पूछा था, पूर्वी भारत का सिराज या इस तरीके से पूछा था कि किसे कहा जाता है, तो ये उत्तर प्रदेश से संबंधित उपनाम पूछा था। यह स्थान का उपनाम हो गया, व्यक्ति का उपनाम भी आप याद रखेंगे। लूसेंट में पीछे मैंने कहा विविध आप खोलेंगे तो खजाना वहां पर आपको मिल जाएगा, वो आपको पढ़ ही लेना है, ठीक है। इन सब पर मैं एक एक वीडियो बनाने की कोशिश पूरी करूंगा ताकि आपको एक ही जगह कम समय में अच्छी चीजें मिल सकें। योजनाएं, एक योजना पूछा था पिछले साल उनहत्तर हजार में, मतलब एक योजना पूछा, उत्तर प्रदेश से संबंधित योजना थी, शायद जो लक्ष्मी योजना करके आई थी वही पूछा था, ठीक है। अब की बार देखिए जब से कोविड आया है उसके बाद से ये ऐप और पोर्टल वाला सिस्टम थोड़ा ज्यादा, डिजिटलाइजेशन थोड़ा ज्यादा हो गया है, तो अब की बार आप ऐप और पोर्टल भी याद करेंगे क्योंकि यहां से क्वेश्चन बन सकते हैं अब की बार, ठीक है। परिवर्तित नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहां से हर बार क्वेश्चन बने हैं। अड़सठ हजार पांच सौ में एक क्वेश्चन बना था कि कांडला बंदरगाह जो है उसका नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है, ठीक है, तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय किया गया। इस तरीके से नाम परिवर्तन के लिए आप अलग से पूरा पूरा याद करते रहिए। मैं जब पढ़ा रहा था CURRENT AFFAIRS तो ये सब मैं एकदम रटा रहा था आप लोगों को। फिलहाल फिर से कोशिश रहेगी कि काम अच्छा होने लगे, ठीक है। चलिए।
अनुसंधान संस्थान, केंद्र, अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय, ये आपको याद करना है। लूसेंट में पीछे सब दिया हुआ है, ठीक है। क्यों याद करना है? क्योंकि ये G.K. का पार्ट है। अभी आप लोग कंफ्यूज होंगे कि G.K. और जीएस, ठीक है। तो G.K. क्या है? जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान। जीएस क्या है? जनरल स्टडी, सामाजिक अध्ययन वाला, जो सामान्य अध्ययन मतलब हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सब जिसमें आता है वो जीएस में जाएगा। G.K. में जैसे प्रथम है, ये वो, ये सारी चीजें आप इसमें पढ़ सकते हैं। पर्यावरण करंट में क्या है? पर्यावरण से संबंधित दिवस है, बैठक, सम्मेलन है और इससे संबंधित जो भी अवार्ड मिलते हो जब भी आपके सामने आए तो उसको अलग से आप जरूर नोट करिए। जीआई टैग कभी पूछा नहीं गया है, याद किए रहिए, पूछ लेगा तो हल हो जाएगा। और भारत व विश्व में प्रथम, ये तो मैंने बता ही दिया कि आपको पीछे से लूसेंट के पीछे जाकर के पढ़ लेना है, ठीक है। बाकी खेल के बारे में भी मैंने बताया, संबंधित खेल, शब्दावली, ये सब आप पढ़ सकते हैं। दोस्तों ये सेशन जो है मुझे लगता है कि अगर आप लोग अच्छे से देख रहे होंगे, उम्मीद करता हूं कि समझ में अच्छे से आएगा, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि करंट की क्लास जो है वो कैसे रन होगी या क्या प्लान है उसका। देखिए चलिए, इस चैनल पर जो करंट की क्लास आ रही थी, मैंने कहा था वीकली आएगी, बड़ी मेहनत की मैंने और वीडियो डिलीट हो गई, वो पूरा बनी बनाई क्लास डिलीट हो गई, उसके बाद से क्लास आई नहीं। फिर अभी जो है मेरा क्या प्लान है, देखिए करंट की क्या योजना है कि हम लोग यहां पर आपको क्या-क्या चीजें मिल सकती हैं। सबसे पहले देखिए आप लोग सहमति जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में जाकर। जैसे देखिए क्या है, <clears throat> एक तो टेस्ट है, ठीक है। रेगुलर क्लास अगर मैं कराऊंगा तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। रेगुलर क्लास की जगह पर टेस्ट फॉर्मेट आपको मिलेगा, ठीक है। रेगुलर क्लास की जगह पर टेस्ट के फॉर्मेट में वही क्वेश्चंस मिलेंगे जो आप रेगुलर कहीं से भी अगर आप डेली पढ़ रहे हैं दोस्तों, तो मैं उन्हीं क्वेश्चंस का रिवीजन कराऊंगा। मैं जो क्वेश्चंस कराऊंगा ज्यादातर टारगेटेड होंगे SUPER TET को लेकर के। कुछ क्वेश्चंस अभी पेट का एग्जाम होने वाला है तो कोशिश करूंगा उसके लिए भी आए उसमें, ठीक है, लेकिन टारगेट होगा SUPER TET का, पहली चीज ये है आपका टेस्ट का। दूसरी चीज है कि जो इंपॉर्टेंट मैंने बताया कि जैसे खेल से संबंधित है तो इसकी एक अलग से वीडियो, बुक्स की एक अलग से वीडियो आ जाएगी आपके पास, ठीक है। अवार्ड जो पुरस्कार वितरित किए जाएंगे ये वीडियोस अलग से आ जाएंगी। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि रेगुलर क्लास लेने में दिक्कत हो सकती है क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं मिलता, ठीक है। तो मैं कोशिश ये करूंगा कि जो हर दूसरे तीसरे दिन ये टेस्ट आए, देखिए हो सकता है कि या तो दूसरे दिन करें या तो हर तीसरे दिन करें। अगर हम लोग तीसरे दिन करेंगे तो भी अच्छा है, या तो कोशिश करके दूसरे दिन, ठीक है। तो आप ऑप्शन में जरूर दीजिएगा कि दूसरे या तीसरे दिन किसमें आप चाहते हैं, ठीक। तो कोशिश करेंगे कि हर दूसरे दिन टेस्ट के फॉर्मेट में आपको क्वेश्चंस मिलते रहे, ठीक है। तो आप उसको हल करिए, पांच से दस मिनट में पूरा टेस्ट आपको मिल जाएगा। लगभग बीस क्वेश्चंस का टेस्ट रहेगा अगर दूसरे दिन हम लोग करेंगे, ठीक है।
और ये सारी जो चीजें रहेंगी, इसीलिए अगर हम लोग रेगुलर करेंगे तो यहाँ भी टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है, रेगुलर टेस्ट हो नहीं पाएगा, हर दूसरे दिन करेंगे हम लोग। और दोस्तों यहाँ पर ये जो इससे संबंधित वीडियोस होंगी, जैसे नियुक्तियां हैं, ठीक है, ये बराबर आपको हर मंथ या हर वीक में आपको मिलती रहेंगी। एक स्पेशल चीज मैं करने वाला हूं जो राज्यों से संबंधित CURRENT AFFAIRS होता है, किससे, राज्यों से संबंधित, ठीक है, ये सब क्लास के फॉर्मेट में होंगे, टेस्ट के फॉर्मेट में नहीं होंगे। हर एक राज्य का जो भी करंट का क्वेश्चन आया, जैसे गुजरात है, तमिलनाडु है, कर्नाटका है, यहां से जो भी इंपॉर्टेंट करंट के क्वेश्चंस बनते हैं वो हम लोग एक वीडियो में अलग से राज्यों का नाम, उससे संबंधित करंट, ऐसे करके हम लोग पढ़ डालेंगे, ठीक है। एक एक वीडियो में एक एक चीजें कवर करते चलेंगे और मैं रिवीजन टेस्ट के माध्यम से बराबर रिवीजन कराऊंगा। और संडे को एक क्लास लाइव आने की कोशिश हमेशा रहेगी, तो संडे को एक क्लास टोटली लाइव और बाकी अपलोडेड क्लास आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। तो आप लोग ये जरूर बताइएगा कि ये जो टेस्ट फॉर्मेट है वो दूसरे दिन कराया जाए तो सही रहेगा। जैसे हम लोग क्लास देखते थे ना कि ऑप्शंस हैं, ऑप्शन पे डिस्कस करना और वहां पे रिवीजन, एक टाइप के जो भी क्वेश्चंस होते थे रिवीजन हो जाता था, वो लोग वो काम हम लोग टेस्ट में भी कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज हो गई। अब देखिए चैनल पर कुछ और चीजें आएंगी, जैसे आ, कुछ आपका जो G.K जीएस वाला पार्ट है, जीएस से संबंधित कुछ क्वेश्चंस जो उसमें आएंगे, G.K से संबंधित कुछ क्वेश्चंस आएंगे, तो वो अलग अलग क्लासेस उसमें आती रहेंगी। जब भी समय मिलेगा, किसी दिन छुट्टी रहेगी मेरी तो उस दिन कुछ एक्स्ट्रा क्लासेज आ जाएंगी, ठीक है। तो देखिए मैंने और भी चीजें बना रखी थी कि जो है उनहत्तर हजार में जो क्वेश्चंस आए थे, जैसे देखिए तेईसवें निर्वाचन आयुक्त से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था, और यही क्वेश्चन आया था इक्कीसवें चुनाव आयुक्त जो थे वो अड़सठ हजार पांच सौ में पूछा था, ठीक है। इसके बाद देखिए खेल से संबंधित जो भी प्रश्न इसमें पूछे गए थे वो देखिए खेल दिवस है, मैंने बताया जो ग्रैंड स्लैम वाला है यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट, ठीक है, 2018 का पूछा था कि महिला विजेता कौन बनी है, तो मैंने बताया ना महिलाओं को ज्यादा ध्यान में रखना है, ठीक। अब देखिए सौरभ चौधरी का किस खेल से संबंध है, और पूछा था अड़सठ हजार पांच सौ में पूछा था, ये उनहत्तर हजार का है सब। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है, ये अड़सठ पांच सौ का प्रश्न है। उसके बाद देखिए सूचकांक, यहाँ पर ये उनहत्तर हजार का ही मैंने लिखा है, दो सूचकांक पूछा था और ऐसे ही सूचकांक अड़सठ हजार पांच सौ में पूछा था, ठीक। अब देखिए ये पुरस्कार से संबंधित प्रश्न है, भारत भारती पुरस्कार पूछा है, उत्तर प्रदेश से संबंधित है। नोबेल पुरस्कार देखिए मैंने कहा था कि याद करिएगा इंपॉर्टेंट चीजें, किसकी घोषणा नहीं की गई थी मेरे दोस्तों। अब देखिए यहां पर नाम नहीं पूछा है, बस केवल इतना कहा कि किसकी घोषणा नहीं की गई थी। उसके बाद देखिए फिल्मों से दो पुरस्कार, एक यहां भारत का राष्ट्रीय है, ठीक है, और ये अंतरराष्ट्रीय, दो पुरस्कार फिल्मों से आ गए। अब सोचिए एक ही पेपर में दो पुरस्कार फिल्मों से पूछ लिए गए। और ये देखिए एक रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है जो कि पत्रकारिता का है शायद, तो वो भी पूछा गया है।
मतलब देखिए तीन और दो पांच पुरस्कार का केवल क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। एक पेपर में पांच पुरस्कार, पर्यावरण से दो, ठीक है, एक पर्यावरण दिवस की थीम पूछ लिया था और एक देखिए जलवायु परिवर्तन पर अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन। उसके बाद पुस्तक की बात कर लीजिए मेरे दोस्तों, तीन क्वेश्चन यहां पर था, उनहत्तर हजार में तीन क्वेश्चन पूछा जा चुका है। देखिए एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, यदि किसी जो है राजनेता के ऊपर कोई किताब लिखी जा रही है या कोई राजनेता किताब लिख रहा है, दोनों को आप फोकस करके चलेंगे, जैसे यहाँ एग्जाम वॉरियर्स मोदी जी ने लिखी थी, ठीक है। उसके बाद देखिए ये मैंने बताया ना मिल्कमैन एन्ना बंस की पुस्तक थी और इस पर बुकर पुरस्कार मिला था, तो इसलिए ये किताब पूछ ली गई थी, ठीक है। और उनहत्तर अड़सठ हजार पांच सौ में पूछा था कि एवरेस्ट की बेटी किसने लिखा है, ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। पुरानी किताबों में भी पूछा गया था, फिलहाल मैंने इतना ही नोट करके रखा था। और कुछ अन्य प्रश्न जो मैंने बताया था ना कि कोई उद्घाटन कहीं बाहर जाके, जैसे रामायण सर्किट का नरेंद्र मोदी जी ने उद्घाटन किया था कहीं पर, भारत का संवा एयरपोर्ट कुछ इस तरीके का, ठीक है। और देखिए क्या क्या था, यूनेस्को देखिए अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर की सूची में कुंभ को कब शामिल किया गया था, स्टैचू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई मेरे दोस्तों जितना भी मैंने बताया क्राइटेरिया ना वहां से सब मिल जाएगा। देखिए प्रथम भारत का प्रथम आ गया यहाँ पर। उसके बाद देखिए सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, जब भी आप पढ़ेंगे सुपर कंप्यूटर की बात आएगी दोस्तों, अब की बार आप देखेंगे कि विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर जो फ्रंटियर बना है ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने एक अच्छा सा विश्लेषण किया है। अब आप बताएंगे कि वीडियो आपको कैसी लगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक बार लाइक करते हुए जाइएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर आप लिखिएगा कि आपको जो करंट की क्लास का जो सजेशन है कि क्या किया जाए, उस पर आप लोग क्या चाहते हैं, ठीक है। और बाकी टेस्ट के माध्यम से और अन्य तरीकों से याद करने की पूरी कोशिश हम लोग करेंगे, ठीक। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।